नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो स्पेसिफिकली यूट्यूब क्रिएटर्स के लिए लेकर के आया हूं। इस वीडियो के थ्रू यूट्यूब क्रिएटर्स का ध्यान गूगल या यूट्यूब की इस पॉलिसी की ओर आकृष्ट करना चाहता हूं कि यदि आप यूट्यूब क्रिएटर हैं, आपका रेवेन्यू जनरेशन चालू है या रेवेन्यू जनरेशन आने वाले समय में होने की संभावना है, तो आपको ऑनलाइन टैक्स कंप्लायंस के लिए नेसेसरी फिलअप्स क्या-क्या करने हैं ताकि आपको सही रेट पर टैक्स डिडक्ट हो या आप टैक्स डिडक्शन से बच पाएं। अन्यथा यूट्यूब अथवा गूगल जब आपको गूगल एडसेंस के थ्रू पेमेंट करेंगे तो उस पेमेंट पर TDS compliance उन्हें करना है। इस दृष्टि से आपको क्या-क्या पॉइंट्स ध्यान रखने हैं, आज की वीडियो में यही पॉइंट आपके साथ लेकर के आ रहा हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले what is new on tax compliance, आपके यूट्यूब चैनल पे जो आपका यूट्यूब क्रिएटर चैनल आपने बना रखा है उस पर हो सकता है आपको एक पॉपअप इस तरीके से दिखे, important creators outside of the US prepare to submit your tax information in AdSense to ensure potential taxes on your earnings are accurate. कि आपकी जो भी अर्निंग अब यूट्यूब प्लेटफॉर्म से हो रही है उस पर प्रॉपर टैक्स डिडक्ट हो, ये कंप्लायंस करने के लिए आपको तैयार रहना है, ऐसा एक अलर्ट आपको मिला होगा। बहुत संभव है, rather I can be 100% sure about this, कि आपको एक ईमेल भी गूगल की ओर से आई होगी जिसमें लिखा होगा we are reaching out because Google will be required to deduct US taxes from the payments to creators outside of US later this year as early as June 2021. Over the next few weeks, we'll be asking you to submit your tax info in AdSense to determine the current account of taxes to deduct and apply. If your tax info isn't provided by May 31st, 2021, यानी आपने ये इंफॉर्मेशन 31 मई 2021 तक नहीं दी, तो ऐसी परिस्थिति में सर गूगल आपसे 24% का TDS आपकी अर्निंग्स पर काट लेगा। इसलिए ये मेल आपके लिए महत्वपूर्ण है। ये यूएस टैक्स रिक्वायरमेंट अप्लाई क्यों हुई दोस्तों? क्योंकि गूगल कहता है अंडर यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम यानी YPP, every creator regardless of his location of work is required to pay US tax on the income earned from viewers in US. यानी मैं इसे सरल शब्दों में बोलूं तो कि मान लीजिए आप एक यूट्यूब क्रिएटर हैं, आपने एक यूट्यूब पर वीडियो बनाई, उसके कुछ व्यूअर्स यूएस में भी हैं, यानी यूएस में कुछ लोग आपकी वीडियो देख रहे हैं। तो जब यूएस में आपकी वीडियो देखी जाएगी तो उस समय किसी न किसी रूप में आपकी अर्निंग यूएस से भी आती है, तो वह आपकी इनकम एक्रूड और अराइज इन यूएस है, जिसके लिए यूएस टैक्स लायबिलिटी लगाएगा। वो यूएस की ओर से टैक्स आपसे गूगल डिडक्ट करेगा। इसलिए सर ये पर्टिकुलर कंप्लायंस रिक्वायरमेंट अराइज हुई।
अब नेचुरली आपका क्वेश्चन मुझसे होगा sir which income will be covered for US tax? तो मैं आपके सामने चार तरीके की इनकम रख रहा हूं सर जो मेनली इस टैक्सेशन में आएगी। Revenue earn from views in US through ad views, यानी आपके एड व्यूज जो यूएस में होंगे उससे आपको जो अर्निंग होगी। इनकम फ्रॉम यूट्यूब प्रीमियम, आपका यदि यूट्यूब प्रीमियम फैसिलिटी आपके यूट्यूब चैनल पर चालू है तो वहां से जो आपको इनकम होगी। इनकम फ्रॉम सुपर चैट, इसी प्रकार से income from super stickers and income from channel membership. तो जब आप इस पांच प्रकार की इनकम, सॉरी मैं पहले चार बोला था, पांच प्रकार की इनकम अगर आप यूट्यूब से अर्न करते हैं तो इन पांच प्रकार की इनकम पर आपका टैक्स लायबिलिटी गूगल डिडक्ट करने के लिए प्राइमा फेसाई लाइबल है। अब बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है sir, what will be US withholding tax? Withholding tax का मतलब होता है सर TDS. इसका आंसर गूगल देता है sir, it will depend upon whether creator is having a business account type और इंडिविजुअल टाइप। जैसे मान लीजिए मैं भी एक यूट्यूब क्रिएटर हूं, पर मैंने इंडिविजुअली ये पर्टिकुलर अकाउंट बनाया है तो मैं इंडिविजुअल टाइप अकाउंट खुलाऊंगा। मान लीजिए कोई कंपनी है, कोई पार्टनरशिप फर्म है, उन्होंने भी अपना यूट्यूब चैनल चला रखा है तो वो बिजनेस अकाउंट टाइप कराएंगे। अब गूगल क्या कहता है, अगर आपका बिजनेस अकाउंट टाइप है तो हम आपसे 30% तक TDS काटेंगे अगर आपने फिलअप नहीं करी डिटेल, और अगर आपका इंडिविजुअल टाइप अकाउंट है तो हम आपसे 24% TDS काटेंगे। तो आपका अगला क्वेश्चन होगा भाटिया जी क्या ये पर्टिकुलर रेट नील भी हो सकती है? मेरा आंसर है यस सर, नील भी हो सकती है। अगर आप कंप्लायंस कर दें, ऑनलाइन फिलअप कर देंगे तो आपकी इंफॉर्मेशन दे देने पर आपको जीरो TDS के साथ में भी यानी पूरा का पूरा पेमेंट भी मिल सकता है। अब जो टैक्स रेट सर मैंने आपके साथ में रखी कि बोला आपको 30% रेट लगे, 24% लगे, या से रॉयल्टी पर इंडिया यूएस डीटीए कहता है सर 15% टैक्स रेट ही लगेगी, बिजनेस इनकम पर 0% टैक्स रेट ही लगेगी, तो उसके कुछ फैक्टर्स हैं जो इन टैक्स रेट्स को इफेक्ट करते हैं। What are they? Country of residence, are you eligible to claim tax treaty benefit, are you identified as business account और an individual account as I discuss with you earlier. ये सारे फैक्टर सर मिल करके तय करेंगे कि आपके ऊपर क्या टैक्स रेट एप्लीकेबल होगी। Now what is the cut off date? जैसा मैंने आपको बोला सर, आपको कंप्लायंस करनी है 31 मई 2021 तक। अगर आप नहीं करेंगे तो 1 जून ऑनवर्ड जो आपके पेमेंट होंगे बिजनेस अकाउंट टाइप में, गूगल आपको जो भी पेमेंट करेगा यूट्यूब क्रिएटर होने के नाते जो आपको इनकम ड्यू होती है यूट्यूब से, उस पर 30% TDS काटेगा, और अगर आप इंडिविजुअल हैं तो आपको 24% TDS काटा जाएगा। यानी मान लीजिए किसी व्यक्ति को 1 लाख रुपए महीने का यूट्यूब से अर्निंग हो रहा है और उसका बिजनेस टाइप अकाउंट है, तो उसको फिर आगे के लिए 70,000 ही मिलेंगे। 70,000 क्यों? क्योंकि 30% TDS काटा। ऐसे ही सर अगर उस व्यक्ति के 1 लाख की रॉयल्टी पर इंडिविजुअल अकाउंट है तो 24% के हिसाब से सर 24,000 TDS कटेगा। तो आप बोलेंगे सर फिर उसको कितना पेमेंट मिलेगा सर? तो 76,000 रुपीज का पेमेंट मिलेगा। तो इसलिए आप समझ रहे हैं कि 24% 30% कम withholding tax rate, TDS rate नहीं है। इसलिए सही मैसेज क्या होगा मेरा कि आप कंप्लायंस करें।
तो जब मैंने चेक किया सर इन पर्टिकुलर मैसेजेस पर जो गूगल दिखा रहा है सर, यूट्यूब पर भी दिख रहे हैं US tax requirement of YouTube earnings, तो क्या लिखा है सर वहां पे आप देखिए, Google may begin withholding US taxes on earning you generate from viewers in US as early June 2021. Please submit your US tax info in the AdSense as soon as possible. If your tax info isn't provided by May 31st, 2021, Google may be required to deduct up to 24% of your total earning worldwide. If you are a creator in US, you may have already submitted your tax info. Check, check your tax info in your AdSense account and be sure. तो ये आपको ऑलरेडी एक मैसेज दिख रहा होगा सर, और ये मैसेज को हमें हल्के नहीं लेना है, आपको इस पर निश्चित रूप से compliance करते हुए चलना। अब एक बड़ा ही नेचुरल सा क्वेश्चन रखता हूं सर, आपको पता कैसे चले कि आपकी यूएस में अर्निंग हो रही है? तो गूगल इसका भी जवाब देता है कि आप एक काम करिए, आपको अपनी यूएस इनकम चेक करनी है तो आप यूट्यूब एनालिटिक्स में जाइए, वहां एडवांस मोड में जाइए, आप एक डेट रेंज जिस पीरियड के लिए आप देखना चाहते हैं मेरे इस पीरियड में क्या इनकम है वो सिलेक्ट करिए। आपकी ज्योग्राफी क्या है तो से आपको ज्योग्राफी यूएस में देखना है कितनी इनकम है तो आप वहां यूएसए सेलेक्ट करें। A drop down menu will allow you to add a secondary metric. Okay, now you choose your estimated revenue, आपका एस्टिमेटेड रेवेन्यू का ऑप्शन वहां चूज करें और अगर आप यूएस के लिए चूज करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि अच्छा मेरी यूएस से अर्निंग कितनी हो रही है। तो एक तरीके से आप ये जान पाएंगे कि क्या मेरे केस में वास्तव में यूएस से अर्निंग हो भी रही है नहीं। मान लीजिए किसी व्यक्ति की यूएस से अर्निंग ही नहीं है, इंडिया से इनकम है, तो क्या उसको भी compliance करना है? मेरा कहना है हाँ सर, compliance तो सबको ही करना पड़ेगा। अब आपके सामने रख रहा हूं sir, steps to submit tax info क्या होगा कि अगर आप टैक्स इन्फो गूगल को सबमिट करना चाहते हैं तो गूगल कहता है all monetize monetizing creators on YouTube regardless of their location in the world are required to provide tax info. सबको, यानी आप किसी भी लोकेशन पर हो आपको इंफॉर्मेशन गूगल को देनी है। Please submit your tax info as soon as possible. If your tax info isn't provided by 31st of May 2021, Google may be required to deduct up to 24% of your total earning worldwide. आपको अब ये देखना है कि साहब मुझे compliance कैसे करनी है, तो गूगल कहता है sign in to your AdSense account, click on the payments, click manage setting, scroll to the payment profile and click edit next to the US tax info. Click manage tax information. On this page you will find a guide that will help you to select the appropriate form for your tax situation. तो जैसा मैंने बोला सर, उन्हीं बातों को अब आपके सामने रख रहा हूं कि देखिए मैं गूगल एडसेंस पे गया, पेमेंट पर क्लिक किया, सेटिंग में गया, मैनेज टैक्स इन्फो में गया, यूएस टैक्स इन्फो पर मैंने सेलेक्ट किया, तो वहां मेरे को ये पॉपअप मिला, इसमें लिखा to find out right tax form please answer a few question first. The IRS The US tax authority requires the tax info be reported in letters A, Z or numbers. For accented characters, use the letter only such as N for N or A. What type of account is, आपका इंडिविजुअल अकाउंट है या बिजनेस अकाउंट है, वो आपको यहां पर सेलेक्ट करना है। फाइनली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहां से थोड़ा फास्ट लेके चलता हूं, वहां आपसे पूछेगा are you a citizen और resident of United States, you have to fill up yes और no. Basically Indian YouTube creators के लिए अगर ये मेरी वीडियो है तो आपको यहां पर नो सेलेक्ट करना है। फाइनली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहां सर आपको पूछेगा select W eight form, W eight tax form type, ये यूएस का टैक्स फॉर्म है। Based on your previously selected answer a W eight form, जो आपने पीछे सेलेक्ट किया है सर, राइट, सही ऑप्शन के मैं यूएस का रेजिडेंट हूं या आउट ऑफ यूएस हूं, तो आपको अपने आप गूगल यहां पर फॉर्म बताएगा। से for example W eight B E N, this form is most commonly used by non US individual and would also be used to claim tax treaty benefit. अब हमें क्या है सर, क्योंकि हम लोग इंडियन रेजिडेंट हैं, मैं सीधे सीधे बोलूं आप इंडियन पैन कार्ड होल्डर हैं तो आप टैक्स ट्रीटी का, इंडिया यूएस टैक्स ट्रीटी का बेनिफिट उठाने के हकदार हैं, तो आपको यहां पर क्लिक करना है। और अगर मान लीजिए आप बिजनेस एंटिटी हैं, ठीक है, या यूएस में या लिखा है this form is most commonly used by non US business entity और individual that earns income related to its US trade और business and files US income tax return. या तो आप बिजनेस एंटिटी हैं या आप यूएस में इनकम टैक्स रिटर्न भरते हैं, तो आपको सर ये पॉइंट सेलेक्ट करना है। सही पॉइंट सेलेक्ट करके आपको आगे क्लिक करना है। यहां सर आपको कंट्री ऑफ सिटीजनशिप सेलेक्ट करनी है कि आप कौन सी कंट्री के सिटीजन हैं। से for example you belong to India, तो आपको ड्रॉप डाउन में जाकर के इंडिया सेलेक्ट करना है। टैक्स पेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर, तो आपका पैन नंबर यहां पर आपको फिलअप करना है। यहां आपसे इंफॉर्मेशन मांगी गई है sir, are you claiming a reduce rate of withholding under tax treaty, ठीक है, तो क्या आप चाहते हैं कि, कि आपको रिड्यूस टैक्स रेट मिले, जैसे आपको 30% या 24% टैक्स रेट से बचना है, तो आपको बोलना है हाँ साहब मेरे को तो लोअर टैक्स का बेनिफिट दीजिए। जैसे अगर आपको कोई रॉयल्टी इनकम है तो आपको 15% टैक्स रेट लगेगा। बिजनेस इनकम है और आपने यूएस में बिना कोई ऑफिस खोले, यूएस में बिना किसी ब्रांच को एस्टेब्लिश किए काम किया है, तो मेरी ओपिनियन में आप नील टैक्स रेट का बेनिफिट भी ले सकते हैं। तो अगर आप ये कहते हैं कि नहीं सर मेरे पर 30% रेट नहीं लगे, 24 रेट नहीं लगे, तो आपको यहां पर येस सेलेक्ट करके आगे बढ़ना होगा। लेकिन एक बात मैं जरूर आपको बोलूंगा, आप जो भी इंफॉर्मेशन फिलअप करें उसके लिए आपके जो चार्टर अकाउंटेंट हैं, आपके जो टैक्स कंसल्टेंट हैं, उनसे राय अवश्य लें। केवल मेरे कहने से आप इस प्रकार से फॉर्म को फिल न करें।
अब मैं मान लेता हूं कि आपने स्पेशल रेट सेलेक्ट करी है तो वो ये बोलेगा कि साहब special rate and condition, you may be exempt or have tax withheld at reduced rate or certain income type earned in US. These reduced rate are exemptions which vary among the countries and specific income type. Select all that apply to you. You can claim any future type that you may plan to earn from Google products. जैसे आप अलग-अलग प्रोडक्ट्स से जो, जैसे कोई व्यक्ति मान लीजिए कंसल्टेंसी देता है यूट्यूब प्रीमियम के थ्रू, तो इस प्रकार से केस में सर उनको जो इनकम आएगी वो टेक्निकल सर्विसेज में भी इनकम आ सकती है। कोई आपका पर्टिकुलर ब्रांड है या कोई पर्टिकुलर आपने ऐसी लोगो बना रखा है जो आप दूसरों को यूज करने का परमिशन देते हैं, या कोई डिजाइन है जो आप दूसरों को यूज करने का परमिशन देते हैं, तो that will earn you designing और रॉयल्टी इनकम। इसी प्रकार से एडवर्टीजमेंट से जो इनकम आ रही है, मेरी ओपिनियन में सर प्राइमा फेसाई वो आपकी बिजनेस इनकम भी कही जा सकती है। तो आपको रिलेवेंट इंडिया यूएसडीटीए का पैरा और उस पैरा के हिसाब से क्या tax rate होगी वो पिक करना है। मेरा फिर कहना है सर, आप अपने कंसल्टेंट की मदद लेकर के ये पर्टिकुलर फॉर्म फिलअप करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। यहां पर दोस्तों गूगल आपको डॉक्यूमेंट परव्यू का भी ऑप्शन देता है। This is how your document will be generated, preview two PDFs and confirm your information. आप परव्यू कर सकते हैं कि मैंने क्या चीज फिलअप करी। ये परव्यू यहां पर आपको दोस्तों ऐसा दिखेगा, ठीक है। फाइनली आपने कंफर्म करना है, I confirm that I reviewed the generated document to the best of my knowledge and belief that are true, correct and complete. यहां सर गूगल आपसे सर्टिफिकेशन भी कराएगा under penalties of perjury perjury. I declare that I have examined the information on this form and to the best of knowledge and belief it is true, correct and complete. I further certify under the penalties of perjury that 1, 2, 3, 4, 5. These are the conditions which you have to read and accept. Finally sir आपको यहाँ अपने सिग्नेचर डालने हैं। सिग्नेचर मतलब आप अपना नाम लिख दीजिए कि okay say this is Anoop Bhatia who is signing here. Are you the person listed in the signature section? Yes, I am the person listed in the signature section and I am completing in this form on my behalf, or no, I am signing on behalf of the person listed in the signature section such as agent, attorney, attorney in fact, executor, guardian. जैसे कोई माइनर है सर तो उनकी ओर से उनके पेरेंट इस पर्टिकुलर फॉर्म को साइन करने के लिए लाइबल हैं। फाइनली आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर आपका किसी प्रकार से स्टेटस चेंज है तो उसका एफिडेविट गूगल आपसे मांग रहा है। Are you providing tax info as a new or existing payment profile that hasn't received payment और an existing payment profile that has previously received payment. यानी आप ऐसे यूट्यूब क्रिएटर हैं जो ऑलरेडी यूट्यूब क्रिएटर तो मान लिए गए लेकिन अभी तक आपको कोई पेमेंट नहीं आया, या आपको ऑलरेडी पेमेंट्स आ रहे हैं, तो आपको क्लिक करना है I am providing tax info for a new or existing payment profile that hasn't received payment, और I am providing tax info for an existing payment profile that has previously received payment. Finally आपको यहां पर सबमिट करना होगा। यहां जब आपने क्लिक किया I am providing tax info as existing payment profile that has previously received payment, say for example, तो आपको एक जगह और टिक कराएगा। Under penalties of perjury I declare that information certification contained herein remain the same and unchanged except as provided below from January 1st 2020 through the present and were true, correct and complete for that time. यानी आप ये कह रहे हैं कि साहब मेरी इंफॉर्मेशन जनवरी 1 2020 से भी यही थी। To the extent there were any changes, please detail them here and include dates of relevant changes. अगर कोई चेंजेस हैं तो आप उनको चेंजेस को यहाँ लाएंगे। फाइनली आपको चेंजेस मेंशन करते हुए सबमिट करना। जब आप सबमिट करेंगे सर तो आपको मैनेज टैक्स इन्फो की ये विंडो दिखेगी। प्रोवाइड और update your tax info, your payment profile, your country, determine how your taxes are collected, withheld and reported. United States tax info, आपने कौन सा फॉर्म किया है, आपका फॉर्म अप्रूव हो गया, आपके सबमिशन की डेट, किसने सबमिट किया सर, आपका एड्रेस क्या है, इस तरीके की डिटेल सर यहां पर आपको अब रिफ्लेक्ट होंगी। फाइनली दोस्तों आपके मेल आईडी पर गूगल की ओर से एक मेल भी आएगी, your tax information has been approved. ठीक है, तो ये पर्टिकुलर मेल का आ जाना यानी कंफर्मेशन हो गया कि आपकी डिटेल सबमिट हो चुकी है। तो I hope my dear friends this particular video which is made to invite the attention of YouTube creators in terms of they earning from Google, they earning from YouTube, that the income which they are earning may be subjected to TDS at the rate 24% or 30%. And if you want to save yourself from such a high tax rate, you have to ensure that you are complying with all these requirements which are discussed in this particular video. If you have any query, you can write to me. I'll be there trying my level best to get the solutions to you. Thank you very much. Jai Hind.